नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका STENO GURUJI यूट्यूब चैनल में। दोस्तों आज के वीडियो हम लोग प्रैक्टिस करने वाले parliament reporter के लिए प्रीवियस ईयर का यहाँ पे डिक्टेशन का अभ्यास करेंगे, जो कि आपका 140 शब्द प्रति मिनट की स्पीड से रहेगा, जो कि आपके लोकसभा रिपोर्टर में बोला गया डिक्टेशन है। ठीक है, अगर आपने आरटीआई से कॉपी मंगाया होगा या आपने एग्जाम दिया होगा तो आपको पता होगा, ठीक है, क्योंकि वहाँ पर हर बैच में अलग अलग मैटर बोले जाते थे, तो आप जिस बैच में होंगे उस बैच का मैटर आपको पता होगा। अगर आपने किसी और बैच का मैटर प्रैक्टिस किया है या नहीं किया है तो आप इस को प्रैक्टिस करके जान सकते हैं कि अगर आपको ये मैटर मिलता तो आप कितनी मिस्टेक करते, कितनी परसेंट के अंदर आप क्वालिफाई कर पाते हैं। PDF इसका आपको हमारे टेलीग्राम पर मिल जाएगा। टेलीग्राम का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल पर पहली बार आए तो सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल ऑन रखना। इसके अलावा दोस्तों अगर आप daily_dictation चाहते हैं तो आप चाहें तो चैनल का membership ले सकते हैं या पेड ग्रुप को ज्वाइन कर सकते हैं। अधिक जानकारी के लिए आप हमें मेल कर सकते हैं। हमारी मेल आईडी है studyforstenographer@gmail.com या कमेंट करके भी पूछ सकते हैं। तो 140 शब्द प्रति मिनट की स्पीड से रहेगा, एक्यूरेट 140 होगा। सभी लोग इसको प्रैक्टिस करेंगे। अगर एक बारी में छूटता है तो दो बारी, तीन बारी, चार बारी लिखेंगे, उसके बाद ट्रांसक्राइब करेंगे। ट्रांसक्राइब करके PDF से मैच करा के जरूर बताएंगे कितनी मिस्टेक आ रही है। तो ज़्यादा समय न लेते हुए चलिए स्टार्ट। रेडी, पाँच सेकेंड, स्टार्ट। मान्यवर, मैं माननीय सदस्यों से विनम्रतापूर्वक कहना चाहता हूं कि कल मैंने आप सब लोगों को सुना और आज भी मैंने आप लोगों की बातों को सुना। मैं अब जो बोलने जा रहा हूं उसमें आप सभी की बातों का संदर्भ आ जाएगा। इसके बाद भी अगर कुछ शेष रह जाएगा तो मैं इसका उसका उत्तर भी आपको दूंगा। आप मेरी बात को गौर से सुनिए। कई सदस्यों ने खनन को लेकर चिंता व्यक्त की है। मैं इस बात से सहमत हूं और आपकी चिंता से सरकार भी अवगत है। हमारे देश में खनन का संभावित क्षेत्र लगभग आठ लाख वर्ग किलोमीटर है। आज जो माइनिंग हो रही है वह लगभग एक प्रतिशत ही है। हमारे यहाँ बहुत ज़्यादा क्षेत्र में माइनिंग नहीं हो रही है, या हम कह सकते हैं कि बहुत ज़्यादा क्षेत्रों में अन्वेषण ही नहीं हुआ है। हमारी सरकार ने यह विचार किया है कि अन्वेषण के काम में हम तेज़ी लाएंगे और इस ओर ध्यान देंगे। हमारी अन्वेषण की क्षमता इसलिए कम है क्योंकि सरकार उस पर खर्च नहीं कर पा रही है। कुछ माननीय सदस्यों ने यह भी कहा कि इसमें पट्टे की अवधि को राष्ट्रहित में कम किया जाना चाहिए। स्वाभाविक रूप से पहले भी इसे पचास वर्ष करने की ही भावना थी, इसमें कोई नई बात नहीं की है। नवीनीकरण के लिए पहले हितधारक को संबंधित कार्यालय के चक्कर लगाने पड़ते थे, लेकिन हमने उस नवीनीकरण की प्रक्रिया को समाप्त कर दिया है। अब किसी भी प्रकार के नवीनीकरण के लिए लोगों को चक्कर नहीं काटने पड़ेंगे।
महोदय, आप सबको ध्यान होगा कि प्रधानमंत्री जन धन योजना में प्रधानमंत्री जी ने कहा था कि जीरो बैलेंस पर खाता खुलेगा, लेकिन उसके बावजूद भी दस हजार करोड़ रुपए देश की जनता ने उन खातों में जमा किए। हम लोगों ने इसमें राज्य सरकार को अधिकार देने का मन बनाया है। हमने कहा है कि राज्य सरकार खनन की नीति के लिए अपने नियम बना ले और अपनी योजना बना ले। अब स्वीकृति के लिए उसको कहीं नहीं जाना पड़ेगा। इस प्रकार से भ्रष्टाचार को रोकने का प्रयास भी हम लोगों ने किया है। इस पूरी प्रक्रिया में जो विलंब होता था अब उसकी भी समाप्ति होगी। हम लोगों ने इसे ध्यान में रखते हुए यह कोशिश की है। मान्यवर, सभी इस बात को जानते हैं कि जहां खनिज है वहां जंगल है और वहां हमारे जनजाति के भाई निवास करते हैं। उनकी चिंता आज तक कभी नहीं की गई। संशोधन के माध्यम से इसमें राजस्व का पैसा जाएगा और यह एक बहुत बड़ी राशि होगी। यह राशि उस क्षेत्र में खनन से प्रभावित व्यक्ति और पर्यावरण की सुरक्षा के लिए खर्च होगी। हम उस प्रभावित क्षेत्र के आवश्यक कार्यों के लिए इस राशि का प्रावधान कर रहे हैं। हमारी सरकार गरीब और आदिवासियों के हितों का पूरा ध्यान रख रही है और यह इसी भावना को प्रकट करता है। महोदय, अवैध खनन का मामला आप सब लोगों के ध्यान में है। पिछले दिनों उच्च न्यायालय को भी इस मामले में निर्णय देने पड़े। भ्रष्टाचार के कारण पूर्व में जो बदनामी हुई उसको भी हमारी सरकार ने बहुत गंभीरता से लिया है। अवैध खनन के सिलसिले में दो वर्ष की सज़ा का प्रावधान था। हमने इस सज़ा को बढ़ाकर पाँच वर्ष कर दिया है। अवैध खनन के मामले में पहले जो जुर्माना था उसकी राशि को बीस गुना कर दिया गया है। यह अपने आप में एक बड़ी राशि है। इस प्रकार के मामलों का शीघ्र निपटारा हो सके, इसे ध्यान में रखकर विशेष न्यायालय बनाए जाने के लिए भी हम लोगों ने प्रावधान किए हैं। इससे अवैध खनन के मामले जल्दी से जल्दी निपट सकेंगे, अपराधियों को सजा दी जा सकेगी, अवैध खनन पर रोक लगेगी और हमारे जो संसाधन हैं उनका ठीक प्रकार से उपयोग सरकार और देश के हित में होगा। एक माननीय सदस्य ने यहाँ यह बात कही कि केंद्र सरकार कुछ मामलों में संघीय ढांचे का सम्मान नहीं कर रही है। मैं आपके माध्यम से बताना चाहता हूँ कि अगर इसी एक्ट में हम देखें तो स्वीकृति के का अधिकार हमने राज्य सरकारों को दिया है। हमने खनिजों की संख्या को पहले की अपेक्षा दोगुना करने का काम किया है।
हमने इसके संबंध में राज्यों को अधिकार दिया है। यह सच है कि केंद्र सरकार ने कुछ मामलों में निर्देश देने की शक्तियाँ अपने पास रखी हैं। ये शक्तियाँ हस्तक्षेप करने की नीयत से नहीं रखी गई हैं। हम राज्य सरकार के किसी भी काम में हस्तक्षेप नहीं करना चाहते हैं। मैं आपके माध्यम से सदन को बताना चाहता हूँ कि हर प्रकरण का एक निश्चित समय सीमा के अंदर निर्णय होना चाहिए। इसलिए इस बात को ध्यान में रखकर कुछ ऐसे प्रावधान हमने इसमें किए हैं। माननीय उपाध्यक्ष जी, मैं सबसे पहले आपका आभार व्यक्त करता हूँ कि इस महत्वपूर्ण बिल पर आपने मुझे बोलने का मौका दिया। मैं बहुत ध्यान से सत्ता पक्ष के तमाम वक्ताओं की बात सुन रहा था, लेकिन मैं अभी तक यह नहीं समझ पाया हूँ कि इनका कौन सा वक्तव्य ऐसा है जो अंतिम है और इनकी नज़रों में सही है। माननीय मंत्री जी ने इस सदन में कहा कि हम सबको विश्वास में लेकर, सबकी राय लेकर इस काम को करेंगे, तो दूसरी ओर माननीय संसदीय कार्य मंत्री सदन से यह कहकर चले जाते हैं कि बहुमत का जो निर्णय होगा वही निर्णय मान लिया जाएगा। मैं इस संशोधन अधिनियम का अपनी पार्टी की ओर से पुरजोर विरोध करता हूँ। मेरा पहला सवाल माननीय मंत्री जी से है कि आखिर इस अध्यादेश को लाने की आवश्यकता क्यों पड़ी? हमारे देश के दो तिहाई लोग खेती पर निर्भर हैं। आपने तमाम राज्यों के मुख्यमंत्रियों के पत्रों की चर्चा यहाँ पर की। हमें जल्दबाजी में किसी भी प्रकार का निर्णय करने से बचना होगा। हम सरकार से विनम्र प्रार्थना करते हैं कि इसे वापस लिया जाए। आदरणीय मंत्री जी को मैं एक किसान नेता के रूप में जानता हूँ। इस विधेयक को पारित करने के बाद देश के किसानों की नज़रों में अपनी स्थिति की कल्पना आप खुद ही कर सकते हैं। मेरी आपसे मांग है कि आप किसी भी प्रकार की जल्दी करने से बचें। आपको देश की जनता ने बहुमत दिया है और आप कुछ भी करा सकते हैं। हमें खुशी होती यदि आप कहते कि जिस किसान की ज़मीन ली जाएगी उसके परिवार के एक सदस्य को नौकरी दी जाएगी। हमें किसानों के प्रति अपनी जिम्मेदारी को हमेशा याद रखना होगा। महोदया, मैं एक पर्वतीय राज्य से आता हूँ। मैंने कई बार अपने राज्य हिमाचल प्रदेश की रेलवे से संबंधित समस्याओं को इस माननीय सदन में उठाया है। इस प्रांत में रेल सुविधाओं की ओर जो ध्यान दिया जाना चाहिए था वह अब तक नहीं दिया गया। हिमाचल प्रदेश की लगभग 200 किलोमीटर लंबी सीमा तिब्बत और चीन के साथ जुड़ी हुई है। मैं समझता हूँ कि आज भारत को सबसे ज़्यादा खतरा चीन से है।
चीन पूरी तैयारी के साथ तिब्बत के पास हमारे पड़ोस में मौजूद है। वह जब भी आक्रमण करेगा तो एक घंटे के अंदर हिमाचल प्रदेश की सीमा में घुस जाएगा। मैं मंत्री जी से प्रार्थना करता हूं कि भारत की सुरक्षा की दृष्टि से जहां अरुणाचल प्रदेश, उत्तरांचल और जम्मू कश्मीर को मजबूत करना जरूरी है, वहीं हिमाचल प्रदेश को भी मजबूत करना आवश्यक है। मेरी मांग है कि सुरक्षा की दृष्टि से रेल लाइनें जल्दी बिछाई जाएं। हमारे यहाँ पहाड़ी रेल लाइन है और रेलगाड़ियाँ बहुत पुरानी हैं। इस लाइन में चलने वाले कई इंजन खराब हो चुके हैं। मेरी प्रार्थना है कि इंजन बदलकर यहाँ सात नई रेलगाड़ियाँ चलाई जाएं। आप सभी स्टेशनों पर सभी प्रकार की सुविधाएं दें। माननीय रेल मंत्री जी से मेरी प्रार्थना है कि आप इस राज्य को रेलवे के नेटवर्क से जोड़कर हमारा भला करें। महोदय, माननीय मंत्री जी से ने इस काम के लिए एक निगरानी तंत्र बनाने की घोषणा की है। इसके माध्यम से यह देखा जाएगा कि योजनाएं जल्दी लागू हों। रेलवे ने स्वीकार किया है कि जिसकी भी जमीन जाएगी उस परिवार के एक सदस्य को रेलवे की तरफ से नौकरी मिलेगी। यह व्यवस्था लागू क्यों नहीं हो रही है? आपने इसे स्वीकार किया है और उन्हें नौकरी देने का प्रावधान किया है। आपने यह मांग की है कि नौकरी के लिए वह आवेदन करें। हम यह जानना चाहते हैं कि आपने कितने लोगों को अब तक नौकरी दी है। आप ट्रेनों का आवागमन देखिए, आजकल तीन महीने पहले ही रेलगाड़ियों की सीटें भर जाती हैं। मेरी मांग है कि इसे दोगुना किया जाए। समाप्त। ओके दोस्तों, आप लोग इसको प्रैक्टिस करिएगा। सभी लोग मैटर को प्रैक्टिस और ट्रांसक्राइब करेंगे। एक्यूरेट 140 का बोला गया है और आपका ये प्रीवियस ईयर डिक्टेशन है जो कि आपको लोकसभा रिपोर्टर में बोला गया था। तो सभी लोग इसको ईमानदारी से प्रैक्टिस करेंगे। अगर एक बारी में छूट रहा है, दो बारी, तीन बारी, चार बारी करेंगे और फिर PDF से मिला के जरूर बताएंगे कितनी मिस्टेक आ रही, कितनी आपकी तैयारी हो रखी है। अगर आपको ये मैटर मिलता तो आप कितने कम मिस्टेक के साथ इस मैटर को कर पाते, तो आप इसमें आपको अपने आप को आंक सकते हैं। ठीक है, 140 शब्द प्रति मिनट की स्पीड से सभी लोग इसको प्रैक्टिस करेंगे। उम्मीद है कि दोस्तों वीडियो आपको पसंद आया होगा, तो वीडियो को लाइक कर देना और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल ऑन करना। और दोस्तों अगर आप daily_dictation चाहते हैं तो आप चाहें तो चैनल का membership ले सकते हैं या हमारे पेड ग्रुप को ज्वाइन कर सकते हैं। अधिक जानकारी के लिए आप हमें मेल कर सकते हैं। हमारी मेल आईडी है studyforstenographer@gmail.com। अपना बहुमूल्य सुझाव हमें कमेंट बॉक्स में जरूर देना। वीडियो को पूरा देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। Thanks for watching. जय हिंद, जय भारत।